चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी economics की सीरीज चल रही थी, इसका पार्ट नंबर टेन। अभी तक हम लोग नाइन पार्ट देख चुके हैं, जिन लोगों ने नहीं देखे वो बाद में जाकर के देख सकते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है एनडीटीएल, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग बैंकिंग सेक्टर पढ़ेंगे और क्या बैंकिंग की कुछ भी चीज़ पढ़ेंगे, आपको ये शब्द आपका पीछा छोड़ने वाला नहीं है। एनडीटीएल इसकी फुल फॉर्म होती है net demand and time liability. और इसके साथ में मैं आपके बहुत सारे वोकैब कवर कराऊंगा जो आपको आगे जाकर के बहुत हेल्प करने वाला है। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं एनडीटीएल। जैसे कि मैं आपको सबसे सरल भाषा में बताता हूँ, तो एक स्टोरी पहले आप सुनिए, इसके साथ में मैं आपके चार पांच वर्ड हैं जो आपके क्लियर कराऊंगा। ओके, मानते हैं एक व्यक्ति है जो पप्पू है। ओके, इसके पास सौ रुपये हैं, इसके पास सौ रुपये हैं। अब ये सौ रुपये का क्या करे? अब मान, अब देखिए यहाँ पर सौ रुपये हैं, ऐसा मत सोचिए सौ रुपये तो जिम में भी रख सकता है। देखिए यहाँ पर आप ऐसा समझ लीजिए, क्योंकि जब हम बड़ा एग्जाम्पल लेंगे ना तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो मान लीजिए सौ करोड़ हैं, इन सौ करोड़ को मैं यहाँ पर सौ रुपये लिख रहा हूँ ईजी के जैसे आपको ईजी से समझ में आ जाए। ओके, आसान करने के लिए मैं इसको छोटा अमाउंट ले रहा हूँ। तो आप लोग ऐसा समझिए जो सौ करोड़ हैं वो सौ रुपये के बराबर है। देखिए इसके पास सौ रुपये हैं, अभी सौ रुपये का क्या करेगा? अगर ये पहले ज़माने में होता तो क्या होता है, ऐसे मटकी में रखता और रख करके कहीं ज़मीन के अंदर गाड़ देता। लेकिन अब उसको डर है, मोदी जी बेचारे हैं, वो कहीं उठ के रात में कह दिए कि आज रात आठ बजे से दो हज़ार और पाँच सौ का जो नोट है वो लीगल टेंडर नहीं रहा, तो इसका पीछे तो भी घर चला जाएगा। तो इसके दोस्त ने बताया कि बैंक नाम की एक चीज़ है जहाँ जा करके आप इस पैसे को रख सकते हो। तो ये गया बैंक के पास इस पैसे को लेकर के, और इस पैसे को उसने एक अपना अकाउंट खुलाया और वहां पर जा करके इस पैसे को जमा कर दिया। ओके, इन सौ रुपए को उसने क्या कर दिया, जमा कर दिया। अब बैंक के पास क्या आई है, जमा राशि। देखिए ये क्या है, एक राशि ही तो है। ओके, और उसने क्या किया, जमा किया है, तो इसीलिए इसको बोल देते हैं जमा राशि। देखिए ध्यान से सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको स्टोरी के थ्रू ही सारा कुछ क्लियर करा दूंगा यहाँ पर। और ये जमा राशि कितनी है, सौ रुपये है, क्योंकि उसने सौ रुपये जमा किए हैं। ओके, और जो बैंक के पास जो जमा राशि आती है वो बैंक की देयता कहलाती है, यानी कि ये सौ रुपये हैं, ये बैंक की क्या कहलाएंगे, देयता। और इसको इंग्लिश में कहते हैं लाइबिलिटी। क्या बोलते हैं, लाइबिलिटी। इसको ध्यान से सुनिए, देखिए ये बैंक की देयता कहलाती है। अब देयता क्यों कहलाती है, आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। देखिए इसने जो ये सौ रुपए हैं बैंक के लिए, मानते हैं एसबीआई बैंक है। ओके, एसबीआई बैंक है। इन जो ये व्यक्ति है पप्पू है, इसने सौ रुपए बैंक को रखने के लिए दिए हैं, ना कि दान में दे दिए कि भाई ये आपके हो गए जाओ मजे करो। ओके, उसने इसको रखने के लिए दिया है, यानी कि इसका क्या तात्पर्य हुआ, जब भी वो इस बैंक से अपने पैसे मांगेगा तो इस बैंक को ये पैसे देने पड़ेंगे, यानी कि लौटाने पड़ेंगे।
जब बैंक के लिए ये पैसे देने पड़ेंगे, या इसका तात्पर्य क्या हुआ, ये बैंक के पास सिर्फ रखे हुए हैं, जब भी उपभोक्ता यानी कि जो कस्टमर है वो इस पैसे की मांग करेगा तो उसे देने पड़ेंगे, इसीलिए क्या कहलाता है, देयता, क्योंकि जब भी वो मांग करेगा तो उसे क्या करने पड़ रहे हैं, देने पड़ रहे हैं, तो इसीलिए इसको नाम दे दिया गया देयता, क्योंकि ये बैंक की पैसे नहीं है बल्कि इनके पास रखे हुए हैं। उपभोक्ता जब भी इसकी मांग करेगा तो उसे पैसे लौटाने पड़ेंगे, इसीलिए इसको नाम दे दिया गया देयता, क्योंकि ये उनको देने हैं। ओके, तो आपको एक चीज क्लियर होगी, देयता यानी कि लायबिलिटी किसे कहते हैं। देखिए यहाँ पर लायबिलिटी शब्द है ना, ये आपका क्लियर हो गया। अब देखिए मैं आपको एक और स्टोरी सुनाता हूँ। एक और व्यक्ति है, ओके, ये बहुत परेशान व्यक्ति है बेचारा, इसके पास इसको पैसे की बहुत ज़रूरत है। ओके, मानते हैं इसको पचास रुपए की ज़रूरत है। कितने रुपए की ज़रूरत है? पचास रुपए की ज़रूरत है। अब इसका दोस्त है, ये भी बेचारा बहुत परेशान, इसके दोस्त ने आकर के बताया तुम परेशान ना हो, एक बैंक नाम की चीज़ है, वहां पर जाइए आपको लोन मिल जाएगा, वो आपको पैसे दे देगी। ओके, तो ये बैंक के पास गया, बैंक ने कहा चलो ठीक है, आ, इसने कहा हमें पचास रुपए की आवश्यकता है, कि आप दे सकते हो? बैंक बोली ठीक है हम दे देंगे। बैंक ने सोचा हमारे पास ये सौ रुपये हैं, इसमें से हम पचास रुपये इसको दे देते हैं, हमारे पास रखे हुए तो हैं तो हम इसको दे देते हैं। तो बैंक ने क्या किया, इसको दे दिए। किस रूप में? ऋण के रूप में, यानी कि लोन के रूप में। कितने रुपए दे दिए? पचास रुपए दे दिए। लेकिन बैंक ने एक शर्त रख दी, हम आपको रुपए तो देंगे, अब बैंक पागल थोड़ी ना इसको रुपए देगी, उसको कुछ प्रॉफिट चाहिए ना, तो वो कहेगी हम आपको पचास रुपए दे तो रहे हैं, लेकिन हम आपको, आपको हम जब आप लौटा लेंगे हमें तो दस परसेंट का ब्याज वार्षिक देना पड़ेगा। तो ये बोलता है चलो अभी तो हमारा काम चल जाए, हम ले लेते हैं, हम आपको ज़्यादा पैसे अगले साल दे देंगे। तब इसने ये पैसे पचास रुपये इसको मिल गए, इसने यूज कर लिए। ओके, अब नेक्स्ट ईयर आया तो इसने इसको पैसे लौटा ले बैंक को। ओके, बैंक को पैसे लौटा ले, कितने रुपए लौटा लेगा? पचपन रुपए लौटा ले। पचपन रुपए क्यों लौटा लेगा? देखिए पचास रुपए जो उसने लिया था और इस पचास रुपए का दस परसेंट कितना हुआ? पाँच रुपए। कितना हुआ? पाँच रुपए। ध्यान से सुनिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये पाँच रुपए क्या है? बैंक है, ये ब्याज है ना, बैंक का ये क्या बन गया? लाभ हो गया ना ये पाँच रुपए। उसके पास तो पचास रुपए, उसने पचास रुपए दिए, लेकिन उसे लौट के कितने मिले? पचपन, यानी कि पाँच रुपए का उसको क्या हो गया? बैंक को लाभ हो गया। तो यही लाभ क्या बन जाता है? बैंक की आय बन जाती है, मतलब इनकम बन जाती है। ओके, ये बैंक की क्या हो गई? इनकम हो गई, आय हो गई। अब देखिए जिस चीज से भी आय होती है उसको हम क्या बोलते हैं? एसेट बोलते हैं। देखिए जिस चीज से भी हमारी आय क्रिएट होती है, आय आती है, उसको हम बोलते हैं एसेट। ओके, एसेट को हिंदी में बोलते हैं परिसंपत्ति, परिसंपत्ति।
संपत्ति। देखिए इसको ध्यान से देखिए। अब देखिए जो ये एसेट है ये कहाँ से आया, इस पचास रुपए से ही तो आया। ओके, और ये क्या था, ये ऋण के रूप में था। यानी कि इसका क्या तात्पर्य हुआ, ये ऋण है, यही क्या है, बैंक की परिसंपत्ति है। यानी कि इस रुपए में से जितना रुपए उसने दे दिया वो बैंक की परिसंपत्ति कहलाती है। क्यों? क्योंकि उससे आय क्रिएट हो रही है। मैं आपसे पूछ रहा हूँ ये बैंक की परिसंपत्ति क्यों है, तो आप बोलिए क्योंकि इससे बैंक की आय हो रही है, और जिस चीज से आय होती है वो क्या कहलाती है, परिसंपत्ति कहलाती है। ओके, अब मैं देखिए आपको क्लियर करता हूँ बहुत अच्छे से। इसमें देखिए दो बातें हैं जो आपको विशेष ध्यान रखनी है। देखिए बैंक के पास इस व्यक्ति ने सौ रुपए दिए, सौ रुपए आए तो ये जमा राशि है, तो वो जमा राशि यानी कि ये सौ रुपए है जो जमा राशि के रूप में है, ये बैंक की क्या कहलाएंगे, देयता कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि जब भी वो मांगेगा तो उसको देने पड़ेंगे, इसीलिए बैंक की देयता कहलाएंगे। लेकिन इस रुपए में से इस जमा राशि में जितना अमाउंट, जितना अमाउंट बैंक निवेश कर देता है, निवेश कर देता है, मानते हैं उसने किसी को ऋण दे दिया, उसने कोई सिक्योरिटी खरीद ली, किसी भी रूप में वो निवेश कर सकता है। इस अमाउंट को अगर उसने निवेश कर दिया तो इस निवेश से क्या होगा, इस निवेश से उसका लाभ होगा ना। अब लाभ होगा तो ये बैंक की क्या कहलाएगी, आय कहलाएगी। ओके, और यही आय उसका क्या कहलाएगा, जब आय बनती है किसी चीज की तो हम उसको क्या बोलते हैं, एसेट बोलते हैं। यानी कि इससे क्या आपको क्लियर हुआ, अगर देखिए जो अमाउंट है वो क्या कहलाएगा, देयता कहलाएगा बैंक का, लेकिन इस अमाउंट में से जितना उसने निवेश कर दिया वो बैंक की क्या कहलाएगी, एसेट कहलाएगी, मतलब परिसंपत्ति कहलाएगी। तो इसके क्या तात्पर्य हुआ, बैंक जितना भी निवेश करता है वो क्या कहलाता है, बैंक का एसेट कहलाता है। और एसेट कहाँ से लाता है, वो अपनी जेब से थोड़ी ना लाता है, जो हम लोग जमा करते हैं ना वही वो क्या करता है, उसी का एक छोटा सा हिस्सा होता है वो दे देता है। ओके, अब देखिए, अब यहाँ पर हमने बात की थी कि पप्पू आकर के रुपए जमा किया, लेकिन पप्पू की तरह बहुत सारे पप्पू होंगे, वो भी आकर के इस बैंक में क्या करेंगे, अपने पैसे जमा करेंगे। तो क्या होगा, अभी ये जमा राशि थी, लेकिन बहुत सारे लोग आकर के जमा करेंगे तो कुल जमा राशि जो होती है, मतलब जितने लोग होंगे, मानते हैं कि इस बैंक में सौ कस्टमर है, तो सौ कस्टमर है तो सौ कस्टमर की जो कुल जमा राशि होगी, क्या कुल जमा राशि होगी, वो क्या कहलाएगी, एनडीटीएल कहलाएगी, वो बैंक की एनडीटीएल कहलाएगी। अब आपसे मैं पूछता हूँ एनडीटीएल क्या है, तो आपको बोलना है बैंक के पास जो कुल जमा राशि होती है वो बैंक की एनडीटीएल कहलाती है। ओके, तो एनडीटीएल आपको समझ में आ गई, एनडीटीएल क्या है, बैंक की कुल जमा राशि है, वही बैंक का एनडीटीएल है। लेकिन ये जमा राशि है ये कई रूप में आ सकती है, जैसे कि आपने देखा होगा कि आपने जो आपका अकाउंट होता है वो किस तरह का होता है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका अकाउंट किस तरह का है। जैसे सेविंग अकाउंट होता है, करंट अकाउंट होता है, फिक्स अकाउंट होता है। इन अकाउंट के बारे में सोच सुना होगा आपने ना। तो किसी भी रूप में, जैसे ये व्यक्ति है, और दूसरा व्यक्ति है, मानते हैं फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है, थर्ड पर्सन है। कुछ पर्सन होंगे वो सेविंग अकाउंट के रूप में अपना पैसा रखेंगे, कुछ लोग होंगे वो करंट अकाउंट के रूप में रखेंगे, कुछ लोग होंगे वो फिक्स अकाउंट के रूप में रखेंगे। तो बैंक के पास किसी भी रूप में जो पैसा आता है, यानी कि जो जमा राशि आती है, उसी जमा राशि को एनडीटीएल कहते हैं। अब हम लोग देखते हैं इस जो एनडीटीएल है वो किस तरह से उसका डिवाइडेशन किया गया। यहाँ से आपको समझ में आएगा कि आपके अकाउंट का टाइप कौन सा है और कितने प्रकार के अकाउंट होते हैं बैंक में, कितने तरह के अकाउंट होते हैं, हम कितने तरह के अकाउंट खुला सकते हैं और कौन व्यक्ति कौन सा अकाउंट खुलाता है। ओके, तो मैं पहले इसको क्लियर करता हूँ। देखिए, अभी हम लोगों ने बात की थी बैंक के पास आई जो जमा राशि होती है वो बैंक की देयता कहलाती है। ओके, लायबिलिटी, तो आप लोग इसको नोट कर सकते हैं। लेकिन जो ये देयता होती है ये भी दो तरह की होती है। देखिए, ये भी दो तरह की होती है, नंबर एक डिमांड डिपॉजिट और दूसरा टाइम डिपॉजिट। ओके, जो ये देयता होती है ये भी दो तरह की होती है, एक होती है डिमांड डिपॉजिट और दूसरा होता है टाइम डिपॉजिट। देखिए, इसको डिमांड डिपॉजिट क्यों बोले, इसको बोलते हैं हिंदी में मांग देयता। देखिए ध्यान से सुनिए, इसके वर्ड में ही आपको इसका कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। इसको बोलते हैं मांग देयता, यानी कि जो कस्टमर है जब भी मांग करेगा, जैसे उसने मांग की तो उसको देना पड़ेगा, यानी कस्टमर जब भी मांग करेगा, जब भी मांग करेगा तो बैंक के लिए इसे देना पड़ेगा, तो इसीलिए इसको मांग देयता कह, कह दिया। अब इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कस्टमर है, ओके, जैसे आप हैं, आपने आज रुपए जमा किए बैंक में जाकर के और आज ही आप जाकर के निकाल लें तो बैंक को देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर देखिए दो शब्द हैं, एक टाइम दूसरा डिपॉजिट। टाइम का मतलब होता है समय, यानी कि इसमें एक समय सीमा निर्धारित की कर दी जाती है कि इस समय के बाद ही आप पैसे मांग सकते हैं, तभी हम देंगे। ओके, तभी बैंक है वो देगी। ओके, तो अब ये टाइम क्या हो सकता है, जैसे बैंक कह देगी आप एक लाख रुपए लाइए, पाँच साल के लिए रख दीजिए और फिर इसके बाद आप निकाल सकते हैं, इससे पहले नहीं निकाल सकते हैं। आप दस साल तक इस पैसे को नहीं निकाल सकते हैं, आप बीस साल तक इस पैसे को नहीं निकाल सकते हैं। ओके, अब देखिए जो डिमांड डिपॉजिट होता है, अभी हम लोगों ने देखा मांग देता है, इसको हिंदी में कहते हैं, ये भी दो तरह का होता है। ओके, इसी जो हमारे अकाउंट होते हैं वो इसी तरह के होता है। देखिए इसमें जो पहला होता है वो होता है करंट अकाउंट और दूसरा होता है वो होता है सेविंग अकाउंट। करंट अकाउंट को हिंदी में कहते हैं चालू खाता। आप लोगों ने देखा होगा, जैसे आप लोग एटीएम में जाते होंगे, मैं आपको दिखाऊं, जैसे आप लोग एटीएम में जाते होंगे तो एटीएम में इस तरह से पूछता है जब आप पैसे निकालने जाते हैं कि आपका अकाउंट टाइप किस तरह का है, मतलब सेविंग अकाउंट है या फिर करंट अकाउंट है, पूछता है ना, तो वो यही है। ओके, देखिए अब जो चालू खाता है और सेविंग अकाउंट है, इसको हिंदी में कहते हैं बचत खाता, बचत खाता, और ये हम लोग खुलाते हैं। देखिए बचत खाते में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, इसमें ब्याज मिलता है। ओके, इसका क्या मतलब हुआ ब्याज का? जैसे अगर आप सौ रुपये रखेंगे तो बैंक कहेंगी कि आप हमारे पास सौ रुपये रखिए और हम आपको इसमें कुछ ब्याज देंगे, जैसे चार परसेंट पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज था। तो एक साल के बाद अगर सौ रुपये आपने एक साल तक रखा तो एक चार परसेंट का अगर ब्याज हम माने तो कितना हो जाएगा, एक सौ चार रुपये हो जाएगा, यानी कि आपके पैसे थोड़े बढ़ जाएंगे। ओके, तो इसमें क्या हुआ, इसमें सेविंग अकाउंट अगर आप जाकर के खुलाते हैं, और ये कौन खुलाता है, हम लोग खुलाते हैं, जो कॉमन मैन होते हैं, आम लोग होते हैं, हम जैसे स्टूडेंट होते हैं, या फिर हमारे जो घर वाले होते हैं, जो नॉर्मल होते हैं, बिजनेसमैन नहीं, वो लोग कौन सा खुलाते हैं, सेविंग अकाउंट, क्योंकि इसमें क्या है, हमारे लिए ब्याज मिलता है। और चालू खाता होता है, इसमें ब्याज नहीं मिलता है, इसमें ब्याज नहीं मिलता है। अगर इसमें आप पैसे रखेंगे तो जो ब्याज वाला हिस्सा है ये नहीं देगी, सिर्फ बैंक क्या करेगी, इसको रखे रहेगी। अब भाई हम पागल थोड़ी ना है जाकर के इसमें करंट अकाउंट खुलाएंगे जाकर के। देखिए करंट अकाउंट खुलाने में ब्याज तो नहीं मिलता, लेकिन इसमें एक प्रॉफिट भी है। प्रॉफिट क्या है, इसको भी देख लीजिए। देखिए प्रॉफिट है कि इसमें अगर आप अकाउंट खुलाते हैं तो आप एक दिन में कितनी बार भी ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, कितना अमाउंट निकाल सकते हैं और कितना भी डाल सकते हैं। ओके, अब इसीलिए इसको कौन खुलाते हैं, जो बिजनेसमैन होता है, जो बिजनेसमैन होता है वो लोग कौन सा खुलाते हैं, ये वाला अकाउंट खुलाते हैं। कौन सा, करंट अकाउंट। क्यों? क्योंकि बिजनेसमैन होते हैं, उन्हें बहुत बड़े अमाउंट में ट्रांजेक्शन करने पड़ते हैं, एक दिन में दस दस पचास पचास सौ सौ ट्रांजेक्शन करने पड़ते हैं। इसीलिए वो क्या करते हैं, करंट अकाउंट खुलाते हैं, क्योंकि इसमें लिमिटेशन नहीं होती है, आप कितनी बार भी डाल सकते हो रुपए, कितनी बार भी निकाल सकते हो, कितना अमाउंट में भी डाल सकते हो। लेकिन सेविंग अकाउंट में क्या है, इसमें देखिए ब्याज तो मिल रहा है, लेकिन इसमें कुछ सीमाएं भी तो हैं। देखो कोई भी चीज़ होती है वो एकदम परफेक्ट नहीं होती है। इसमें सीमाएं क्या होती हैं, इसमें सेविंग अकाउंट हम लोग खुलाते हैं, हम लोग ज़्यादा हमें रुपए की ज़रूरत पड़ती नहीं है, हम महीने में चार पाँच बार दस दस बारह बार सिर्फ निकालते हैं और डालते हैं। ओके, तो हम लोग इसी में खुलाते हैं और हमारे लिए ब्याज भी मिलता है, ये भी प्रॉफिट वाली बात है। तो इसमें लिमिटेशन होती है कि आप लोग पाँच लाख दस लाख से ज़्यादा पैसे एक बार में नहीं डाल सकते और ना ही रख सकते हो। आप एक महीने में चार पाँच बार ट्रांजेक्शन कर सकते हो, इससे ज़्यादा बार नहीं कर सकते हो। आप एक बार में दस हज़ार या फिर पचास हज़ार रुपये निकाल सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं निकाल सकते हो। तो इस तरह, इस तरह की इसमें क्या सीमाएं लगा देता है बैंक। ओके, अब देखिए, अब हम लोग हैं, हम लोगों के लिए तो ज़्यादा ज़रूरत पड़ती नहीं है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसमें खुला लेते हैं और हमारे पास हमें ब्याज भी मिलता है। लेकिन जो करंट अकाउंट कौन है खुलाएगा, जो बिजनेसमैन होंगे उन्हें बहुत ज़्यादा बार ज़रूरत पड़ती है ट्रांजेक्शन करने की, अनलिमिटेड अमाउंट होता है, वो डालते हैं निकालते हैं। ओके, अब देखिए फिक्स अकाउंट जो देखिए टाइम डिपॉजिट होता है, ये भी दो तरह का होता है। इसमें एक आता है फिक्स डिपॉजिट और दूसरा होता है रिकरिंग डिपॉजिट। ओके, अब देखिए फिक्स डिपॉजिट क्या है, इसमें कहा जाता है कि आप जैसे कि आप, आपको मैं एक स्टोरी सुनाता हूँ जिससे आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। देखिए, फिक्स डिपॉजिट होता है वो अधिकांश खुलाया जाता है जब बच्चे का जन्म होता है, यानी कि चुन्नू मुन्नू का जन्म होता है तो मम्मी पापा लोग खुला लेते हैं। देखिए ऐसे चुन्नू मुन्नू का जन्म होता है, कहते हैं जब ये अठारह साल का हो जाएगा तो इसके विवाह के लिए, मतलब इसकी शादी करनी होगी, ऐसे चुन्नी होगी तो इसकी शादी करनी होगी तो पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, तो क्या करते हैं वो फिक्स डिपॉजिट डाल देते हैं और अठारह साल के बाद वो दुगना तिगना हो जाता है, फिर निकाल लेते हैं। और लड़का होता है तो कहते हैं इसकी पढ़ाई के लिए ज़रूरत पड़ेगी या फिर बिजनेस के लिए ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अब समय बदल रहा है, अब लोग शादी के लिए ना केवल बल्कि अपने बच्चों के भविष्य के लिए, एजुकेशन के लिए भी, एजुकेशन के लिए भी पैसे डालते हैं। ये मजाक की बात थी, ओके। तो केवल अब विवाह के लिए नहीं, इसी तरह जो ओल्ड मैन होता है, मतलब कोई भी व्यक्ति होता है वो सोचता है हमारे बुढ़ापे में क्या होगा, तो वो लोग फिक्स डिपॉजिट कर देते हैं कि हमें अस्सी साल के बाद इतना रुपया मिलेगा तो हमारा जो जीवन है वो अच्छे से चलता रहे, तो वो लोग भी फिक्स डिपॉजिट करा लेते हैं। इसमें क्या होता है फिक्स डिपॉजिट में, इसमें कहा जाता है जैसे कि आप एक लाख रुपए जमा कर दीजिए, अब एक लाख रुपए जमा कर दीजिए, जैसे कि इसमें टाइम दे देगा, जैसे कि पाँच साल के लिए या फिर दस साल के लिए या फिर अठारह साल के लिए। और इसके बाद हम क्या करेंगे, बैंक इसमें क्या करेगी, इसको डबल तिबल कर देगी। जैसे वो कहेगी हम आपको तीन लाख रुपए पाँच साल के बाद या फिर अठारह साल के बाद या फिर दस साल के बाद देंगे, ओके। तो इस तरह से होता है। अब देखिए इसमें एक चीज़ मैं आपको बता दूं, देखिए इसमें क्या था, इसमें ब्याज मिल रहा था, ओके, और इसमें ब्याज नहीं मिल रहा था, इसमें ब्याज नहीं मिल रहा था। लेकिन इसमें एक फ़ायदा तो था, हमारे पास जो हमारा रुपए है, जो हमारा पैसा है, ये हमें जब भी ज़रूरत हो हम दोनों में निकाल तो सकते हैं, ओके। लेकिन इसमें क्या है, इसमें एक टाइम डिसाइड कर दिया गया है कि आप पाँच साल के बाद ही रुपए निकाल सकते हैं, उससे पहले नहीं निकाल सकते हैं। तो हम क्या पागल हैं जो यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट खुलाएंगे जा करके, मान लो हमें कल परसों ज़रूरत पड़ गई तो हम क्या करेंगे, ओके। लेकिन इसमें एक फ़ायदा होता है, देखिए सब में लाभ होता है, ओके। इसमें एक लाभ क्या होता है, इसमें जो ब्याज मिलता है वो थोड़ा कम मिलता है, लेकिन इसमें ब्याज की दर बहुत ज़्यादा होती है। इसमें जो ब्याज की दर होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, मतलब आपको इंटरेस्ट होता है वो दस परसेंट पंद्रह परसेंट तक मिलता है, ओके। तो इसीलिए लोग क्या करते हैं, इसमें खुला लेते हैं, उनके पास एक्स्ट्रा पैसा होता है या फिर वो चाहते हैं हमारी बचत कम है और हमारे बच्चों की या फिर हमारा भविष्य सुरक्षित रहे, तो उसके लिए वो लोग कुछ अमाउंट होते हैं वो डाल देते हैं। लेकिन फिक्स डिपॉजिट में क्या होता है, इसमें सिर्फ एक बार में ही आप डाल सकते हैं, मतलब फिक्स डिपॉजिट होता है उसमें कहा जाता है कि आप एक लाख डालना चाहते हैं या फिर पचास हज़ार डालना चाहते हैं या फिर आप पाँच लाख डालना चाहते हैं, जितना भी डालना चाहते हैं वो एक बार में डालिए, आप बार बार नहीं डाल सकते। और इसको एक समय सीमा के बाद ही निकालेंगे, जैसे कि पाँच साल हो गया, दस साल हो गया, अठारह साल हो गया या फिर बीस साल हो गया या फिर तीस साल हो गया।
इतने साल के बाद ही निकालेंगे। ओके, लेकिन रिकरिंग डिपॉजिट में क्या होता है, इसमें भी देखिए एक समय सीमा के बाद ही निकाल सकते हैं, लेकिन इसमें एक फायदा होता है। देखिए इसमें कहा गया कि 1 लाख रुपए डालिए, लेकिन इसमें कहते हैं कि चलो आप गरीब हैं तो गरीब लोग होते हैं वो अधिकांश रिकरिंग कर लेते हैं। वो क्या कर लेते हैं, किस्त बना लेते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा हर 3 महीने के बाद जो हमारे घर वाले होते हैं वो जा करके एक किस्त भरते हैं। ओके, जो 1 लाख होता है इसको कई भागों में बांट देते हैं। जैसे मैं एग्जांपल दूं कि इस 1 लाख को आपको पर ईयर पर ईयर आपको कितना देना है, दस हजार रुपये। दस हजार रुपये देना है कितने साल तक, 10 साल तक। ओके, यानी कि आपको दस हजार रुपये हर साल आपको जमा करना है 10 साल तक, और फिर आप क्या करेंगे, इसे 18 साल बाद निकालेंगे तो बैंक क्या करेगी, इसे 3 लाख देगी। ओके, तो इस तरह से होता है, 3 लाख भी हो सकता है, 4 लाख हो सकता है, 2 लाख हो सकता है, वो बैंक की पॉलिसी के ऊपर डिपेंड करता है और ये हमेशा चेंज होता रहता है। तो यहाँ पर आप इतना ही समझिए, जो रिकरिंग होता है इसका मतलब होता है कि एक आवर्ती, मतलब आप पैसे को किस्त के रूप में आप दे सकते हैं, एक बार में नहीं दिया जाता। लेकिन फिक्स डिपॉजिट, इसमें क्या वर्ड है, फिक्स, मतलब एक ही बार में आपको डिपॉजिट करना है जितना करना है। ओके, लेकिन इसमें क्या है, 1 लाख करना है तो आप उसे कई टुकड़ों में कर सकते हैं, आपको 2 लाख करना है तो कई टुकड़ों में कर सकते हैं, 50,000 करना है तो कई टुकड़ों में कर सकते हैं। कुछ लोग होते हैं अपनी मंथली वो भी बना बनवा लेते हैं, जैसे कि किस्त आपने सुना होगा 100 रुपये 200 रुपये बच्चों के नाम कर देते हैं, तो वो इसी के द्वारा करते हैं। ओके, तो चुन्नू मुन्नू के ध्यान रखिए तो आपको ध्यान रहेगा किसके द्वारा। और आप लोग बताइए आपका करंट अकाउंट है या फिर सेविंग अकाउंट है, किस तरह का आपका अकाउंट है। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो जाकर के खुलाइए, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है। जो हमारा समावेशी का लक्ष्य है वो अगर हमें प्राप्त करना है तो सभी के पास बैंकिंग सुविधा होनी चाहिए। ओके, अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट। देखिए अभी तक हम लोग देख रहे थे जो मॉनेटरी पॉलिसी थी उसके बारे में, अब हम लोग देखते हैं इसके टूल्स के बारे में। मतलब इसके कुछ ना कुछ तो ऐसे उपकरण होते होंगे जिनके माध्यम से आरबीआई मौद्रिक नीतियां जो कंट्रोल करती है अर्थव्यवस्था में।